हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी के मेरे channel the real study club में। दोस्तों SOL की वेबसाइट पे एक असाइनमेंट को लेके आपका एक notification आया है, तो मैं खोल के दिखा देता हूँ कि इस पूरे notification में क्या बताया गया हुआ है। तो ये देखिए दोस्तों, यह notification आया हुआ है, ठीक है दोस्तों। तो इसको मैं ओपन करके दिखा देता हूँ क्या बताया गया है इसमें। तो ये देखिए दोस्तों, ये ओपन हो गया है। तो इसमें मैं आपको पूरा प्रॉपर तरीके से समझा देता हूँ कि इस पूरे notification में क्या लिखा हुआ है। तो दोस्तों देखिए, ये चार तारीख को मतलब आपके असाइनमेंट बेस्ड एग्ज़ाम के लिए ये notification आया था, ठीक है। तो उसमें उसी के बेस पे यह notification निकाला गया है, ठीक है। तो इसमें बताया गया है दोस्तों, जो आपके असाइनमेंट हुए थे, जो असाइनमेंट हुए थे, अगर किसी बच्चे ने उसमें असाइनमेंट नहीं दिए, बाई चांस कोई बच्चा रह गया है, किसी बच्चे ने नहीं दे पाए किसी कारण, तो उसे एक और चांस दिया जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो उसे लास्ट चांस दिया जाएगा। ये देखिए, उसे एक चांस और दिया जाएगा अपने जो असाइनमेंट है देने के लिए। तो वो कब दिया जाएगा, तो उसकी पूरी जानकारी आप इस अभी बताई नहीं गई है। तो SOL ने ये बताया गया है कि आप अपडेट रहिएगा, तो जल्द से जल्दी वो notification जारी कर देंगे, ठीक है। जिन और ध्यान रखिए, जिन बच्चों ने असाइनमेंट नहीं दिया था, ये नहीं है कि जिन बच्चों ने दे दिया था, जिनकी अभी जो रिजल्ट आया है तो उनमें एबसेंट आ गई है या बैक आ गई है, तो वो बच्चे नहीं दे पाएंगे। जिन बच्चों ने असाइनमेंट अटेम्प्ट अटेम्प्ट नहीं किया था, ठीक है, तो ये उनके लिए है notification. तो वो बच्चे अपना असाइनमेंट एक बार दे सकते हैं, ठीक है। तो उनका कब से होगा, क्या होगा, तो वो SOL वाले अपनी वेबसाइट पर notification के द्वारा बता देंगे, ठीक है दोस्तों। और जैसे अगर कोई notification आता है तो मैं वीडियो द्वारा आपको वो बता दूंगा कि आपका इस दिन से वो एग्ज़ाम स्टार्ट है, ठीक है। और क्या बताया गया है इसमें आपको बता देता हूँ। और इसमें जो जो भी स्टूडेंट है, SOL वाले, एन सी वेब वाले, ठीक है, ये सबके लिए है असाइनमेंट पोर्टल। तो बस दोस्तों यही दे रखा है इसमें, ठीक है। और ये head office the respective department, ये हेड ऑफिस रिस्पेक्टिव डिपार्टमेंट से अनुमति मिल मिलने के बाद ही आपकी जो notification है जारी कर दी जाएगी, ठीक है दोस्तों। तो बस यही जानकारी इसमें दे रखी है पूरे पैराग्राफ में कि आपके जिन बच्चों ने असाइनमेंट नहीं दिए वो बच्चे असाइनमेंट दे सकते हैं, उनका सिर्फ लास्ट चांस है, ठीक है दोस्तों। तो उनके लिए शेड्यूल, कैलेंडर, गाइडलाइन सब जारी करी जाएंगी कि आपको कब असाइनमेंट देना है, किस टाइम से स्टार्ट होगा, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा। और ये बच्चे ज़रूर ध्यान रखें कि इसमें कमेंट करके ये ना पूछे कि सर मेरी बैक आई थी, मेरा भी एग्ज़ाम होगा, तो उनका नहीं होगा। जो जिन बच्चों ने असाइनमेंट अटैम्प्ट नहीं किया था तो असाइनमेंट उनका होगा बस, ठीक है दोस्तों। और जिनका रिजल्ट आ चुका है, किसी की बैक है अभी असाइनमेंट में, तो उन उनके लिए नहीं है ये, ठीक है दोस्तों। तो बस यही जानकारी थी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अगर आगे कोई notification आता है तो तुरंत मैं उस पर वीडियो बना के दे दूँगा, आपको notification मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो बस thank you.